तो दोस्तों Total Solution milan में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ एक Laser Light, जो कि फ्लैश लाइट भी आ, बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये लाइट जो है दोस्तों पूरा डेड है। तो ये भी जो यूज़ होता है जहाँ पे लोग पहाड़ में घूमने के लिए जाता है, तो ऐसा ही लाइट उसमें यूज़ होता है दोस्तों। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम है, ये तो ऑटोमेटिक है दोस्तों। इसका अगर आईसी ख़राब हो जाता है, इसके अंदर जो चिप आईसी ख़राब हो जाता है, तो उसको आप कैसे रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों ये क्योंकि ऑटोमेटिक है तो इसका चिप आईसी ख़राब हो जाएगा तो ये कभी भी ठीक नहीं होगा। तो दोस्तों कोई भी बात नहीं है, इसको हम मैनुअल बना देंगे। इसका अगर चिप आईसी ख़राब हो जाता है तो इसको हम मैनुअल बना देंगे, तो कोई बात नहीं। तो इसको हमने खोल लिया है, ये देखिए ये इसका पुश बटन है, तो इसको दबाते ही ये ऑन हो जाता है। लेकिन अभी जो है ये ऑन नहीं हो रहा है। इसके अंदर देखिए वो चिप आईसी लगा हुआ है एक, और दो चार कंपोनेंट लगा हुआ है दोस्तों, कुछ रजिस्टर लगा हुआ है। तो इसका एलईडी को हम पहले चेक कर लेते। तो इसमें जो तीन सफ़ेद वाला एलईडी और दो रेड एलईडी रहता है दोस्तों। तो देखिए ये रेड एलईडी है और इसको भी सफ़ेद एलईडी। तो हम ये पांचों एलईडी को चेक कर लेंगे बारी बारी एक एक करके। तो रेड जो एलईडी है दोस्तों उसमें उसका लेग हमको जंग जैसा दिख रहा है दोस्तों, जंग आ गया है। तो उसको ही इसीलिए चेक कर रहे हैं कि सारा एलईडी जो है वो सही है कि नहीं है। तो दोस्तों देखिए इसमें लगाने से दूसरा वाला रेड एलईडी ग्लो किया, तो हमारा एक रेड एलईडी ख़राब है, दूसरा भी आ, उसके अंदर भी हमको लाल लाल दिख रहा है जंग जैसा। तो हम दोनों एलईडी को चेंज कर देंगे, रेड एलईडी को चेंज करके फिर से इसको चला के देखेंगे, कनेक्शन देके कि चल रहा है कि नहीं। तो देखिए मैंने जो है दो रेड एलईडी अलग से लगा दिया है। तो अब हम इसमें जो है साढ़े चार वोल्ट दे के इसका हम चेक करेंगे। तो इसके देखिए दो रेड एलईडी लगा दिया है, तो ये देखिए स्विच दबाने से ये ऑन नहीं हो रहा है। तो इसके अंदर थोड़ा गड़बड़ हो गया। तो इसको हम क्या करेंगे, ये तो अभी ठीक नहीं होगा, तो इसको हम मैनुअल बना देंगे। इसका कंडेंसर भी ख़राब हो गया, इसका पिन जंग आके, तो हम कंडेंसर भी इसका चेंज कर देंगे। इसमें जो है दोस्तों 16 वोल्ट और 20 माइक्रोफैराड का कंडेंसर लगा हुआ है। तो इसको हम चेंज करके ए, इसको जो है मैनुअल बना देंगे। तो इसका देखिए जो चिप आईसी लगा हुआ था यहीं पे, हमने उसको हटा दिया है, यहीं पे था, हमने इसको हटा दिया है। और दोस्तों सारा जितना भी एलईडी है इसमें डायरेक्ट पॉजिटिव से 33 ओम्स का एक रजिस्टर लगा के कनेक्शन किया हुआ है। देखिए मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ नज़दीक से, ये चिप आईसी था, इसको हटा दिया। और जो पॉजिटिव है दोस्तों बैटरी का, ये देखिए रजिस्टर ए एलईडी के लिए ए रजिस्टर और दूसरा एलईडी के लिए ए रजिस्टर और ए एलईडी के लिए ये देखिए इसका जो पॉजिटिव है उसके साथ एक एक करके रजिस्टर लगा हुआ है, छोटा छोटा करके 33 ओम्स। तो और दोस्तों इसका जो नेगेटिव है ये स्विच के स्विच में जो आया है तो उसी से आईसी से ऑपरेट होता है, आईसी आईसी से सिग्नल आता है तो ये ग्लो करता है। तो अभी तो नहीं है, तो हम क्या करेंगे, जितना भी एलईडी है उस उसका ग्राउंड को आपस में हम जोड़ के स्विच के एक हिस्से के साथ हम कनेक्ट कर देंगे और इसी स्विच से दोनों वायर लेके हम इसको आ, दूसरा स्विच लगा देंगे ऑन ऑफ स्विच को, तो उसमें जाके हमारा ये सही हो जाएगा, अच्छे से ग्लो कर सकेगा। ये देखिए मैंने एक स्विच लगा दिया, पहले जो पुश स्विच था उसको भी आप दबाओगे तो अभी एलईडी ग्लो करेगा और छोड़ दोगे तो बंद हो जाएगा। तो इसीलिए हमने इसमें ऑन ऑफ स्विच लगा दिया क्योंकि उसको पकड़ के नहीं रखना है। तो अभी इसको हम सेट करेंगे, एकदम सिंपल है दोस्तों, क्योंकि इसका जो पॉजिटिव का कनेक्शन है 33 ओम्स का रजिस्टर लगा के एक एक एलईडी में गया है दोस्तों। आ, और इसका जो नेगेटिव है दोस्तों वो इसे आईसी से सिग्नल आता था, तो आईसी तो ख़राब हो गया, हम नेगेटिव को डायरेक्ट लगा दिया हूँ और नेगेटिव और एलईडी के बीच में एक स्विच लगा दिया हूँ, ऑन ऑफ स्विच। जब हम स्विच को ऑन करेंगे तो ये ग्लो होगा, जब ऑफ करेंगे ये बंद हो जाएगा। तो देखिए इसको रिफ्लेक्टर को हम अच्छे से बैठा देते हैं। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों आप लोग कमेंट करते हैं, हम जल्दी से उसका रिप्लाई नहीं कर पाते, टाइम नहीं मिलता है, तो जब भी हम देखते हैं तब रिप्लाई करने की कोशिश करते। तो दोस्तों मेरा चैनल का जो प्लेलिस्ट है दोस्तों उसमें जाके आप ढेर सारा वीडियो है वो देख सकते हो तरह तरह प्रोडक्ट के ऊपर, और भी मैं नया नया लाने की कोशिश करूँगा और आप लोगों के लिए। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक करना, लाइक करने से वीडियो बनाने की इच्छा और भी बढ़ जाता है। तो देखिए ये जो अभी मेरा लाइट है, पहले जो ऑटोमेटिक था अभी इसको मैनुअल बना दिया है। तो देखिए इसका रोशनी भी बहुत ही अच्छा है, पहले से भी थोड़ा ज़्यादा हमको मिल रहा है क्योंकि मैनुअल है। और क्योंकि इसमें रजिस्टर लगा हुआ है, एलईडी कटने की कोई भी चांसेस नहीं है। और इसको मैंने घंटा भर चला के भी रखा था, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। और इसका जो रेड एलईडी है उसका हमने कनेक्शन काट दिया है, क्योंकि कस्टमर ने बोला रेड एलईडी का ज़रूरत नहीं है। अगर वो बोलता है तो कोई बात नहीं, ये स्विच के जगह में हम डबल शॉट वाला स्विच लगा देंगे तो जाके रेड एलईडी का कनेक्शन भी कर देंगे। तो उसमें क्या है, इसके जितना भी एलईडी है वो सारे अच्छे से ग्लो होगा। तो देखिए ये बहुत ही अच्छे दिखता है, सुंदर दिखता है। तो okay, thank you watching my video.